हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो class 9th की मैथ से chapter number 6 lines and angles से है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 4 है। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप मेरे और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Playlist की link दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। ये क्वेश्चन नंबर 4 है। In figure 6.31, if PQ parallel to ST, angle PQR is equal to 110 degree and angle RST is equal to 130 degree, find angle QRS. Okay, तो यहाँ पर ये हमारे पास एक लाइन है PQ, ये parallel है इस लाइन के ST के। ये वाला एंगल दिया गया है 110 डिग्री और ये भी दिया गया है 130 डिग्री। हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है। अब हमें कुछ हिंट दिया गया है। Hint, draw a line parallel to ST through point R. ये हमारे पास point R और ST के parallel इस पर एक लाइन ड्रॉ करना है। तो ST के parallel जब इस पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे तो वो कुछ ऐसे ड्रॉ होगा, ठीक है। ये वो लाइन है जो ST के parallel है। तो मान लेते हैं कि ये जो लाइन है वो XRY है। क्या है? XRY, वो लाइन है जो parallel है। तो आप ध्यान से देखो, अगर ST parallel XRY है और यहाँ पर हमको बताया गया कि PQ parallel to ST, यानी PQ parallel to ST, तो भैया ये PQ के भी क्या होगा, parallel होगा। तो फिर देखो हमने किया क्या यहाँ पर, solution, draw a line XRY parallel to ST parallel to PQ. Okay, then we have, तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पे लेंगे ST parallel to XRY, as ST parallel to XRY and SR is a transversal, is a transversal angle. देखो यहाँ पर ये वाले एंगल और इस वाले एंगल का सम 180 डिग्री होगा। कितना होगा? 180 डिग्री होगा। कैसे होगा वो मैं बताता हूं। देखो angle RST plus angle SRY is equal to 180 degree. देखो एक आइडेंटिटी होता है कि अगर कोई दो एंगल है ट्रांसवर्सल के सेम साइड में है तो उनका एंगल का सम 180 डिग्री होगा। तो फिर यहाँ पे लिखेंगे angle sum on same side of transversal, same side of transversal. Okay, ये रीजन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू दिया गया है कितना, 130 degree plus angle S R Y is equal to 180 degree. और अगर आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है एंगल एस आर वाई की, तो इसको उधर भेजना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 180 डिग्री माइनस 130 डिग्री। तो रिजल्ट में क्या आ जाएगा, देखो रिजल्ट में आ जाएगा 50 डिग्री। कितना आ जाएगा, 50 डिग्री। तो यहाँ तक हमारा जो एंगल आ गया वो आ गया angle S R Y is equal to 50 degree. तो आप चाहो तो इतना राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं मिटा करके आगे बढ़ूंगा। तो देखो आगे क्या होगा, सिमिलरली अब देखो ये पैरेलल टू होगा इसके, यानी कि PQ parallel to X R Y and ये वाला ट्रांसवर्सल हो जाएगा Q R, Q R is a transversal, transversal. Then तो मिलेगा क्या, देखो इस एंगल और इस एंगल का सम 180 डिग्री हो जाएगा। Means angle P Q R plus angle Q R X is equal to 180 degree. इसका रीजन भी वही होगा, angle sum on same side of transversal, transversal. Okay, तो ये तो हो गया हमारा रीजन। अब देखो हमें पी क्यू आर की वैल्यू दिया गया है 110 डिग्री, तो इसको पुट कर देंगे 110 degree plus angle Q R X is equal to 180 degree. अब ये 110 है इधर प्लस में, तो इधर जाके हो जाएगा माइनस, माइनस 110 डिग्री। तो बचेगा क्या, angle Q R X is equal to 180 minus 110 is equal to 70। तो ये हमारा दूसरा एंगल हो गया। अब देखो हमें ये एंगल पता है कितना है, 70 डिग्री। ये एंगल पता है कितना है, 50 डिग्री। यहां पर देखो आपने 50 डिग्री फाइंड किया। ये एक सीधी लाइन है, तो एक सीधी लाइन पर बने सभी एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। आगे देखो क्या होगा, also Angle Q R X plus angle Q R S plus angle S R Y is equal to 180 degree. इसका रीजन होगा लीनियर पेयर। क्या होगा? लीनियर पेयर। ओके, तो अब वैल्यूज को पुट कर देंगे। देखो ये हम रखेंगे यहाँ पर 70 degree plus Q R S find करना है, और यहाँ पे रखेंगे हम 50 डिग्री, यहां से इज इक्वल टू 180 डिग्री। अच्छा देखो 70 और प्लस 50 कितना हो जाएगा, सात पांच बारह, एक सौ बीस हो जाएगा। तो ये 180 डिग्री और इधर 120 degree plus angle Q R S. अब अगर आपको ये फाइंड करना है तो इसको उधर भेजना पड़ेगा, इधर प्लस है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी डिग्री। देखो 180 माइनस वन ट्वेंटी करेंगे तो कितना आ जाएगा, 60 डिग्री। देखो 180 degree minus one twenty degree is equal to 60 degree. तो ये हो जाएगा हमारे पास angle Q R S is equal to 60 degree. कितना हो जाएगा, 60 डिग्री। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, यही हमको इस क्वेश्चन में फाइंड करना था। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।